लहसुन प्याज और बिना तले बिना बहुत ही बढ़िया नाश्ता आज हम बनाकर तैयार करने वाले हैं। बिल्कुल हल्का फुल्का सा नाश्ता है और बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में। एक बार इसे ज़रूर बनाकर देखिएगा। आप इसे बच्चों को लंच बॉक्स में तैयार करके दे सकते हैं। बहुत ही बढ़िया नाश्ता हम बनाकर आज तैयार करने वाले हैं। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। चलिए शुरू कर लेते हैं आज की recipe को। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप सूजी ली है। इस सूजी को मिक्सी के जार में डाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक मिक्सी का जार लिया है। सूजी कोई भी ले सकते हैं आप, मोटी बारीक जो भी आपके पास हो। तो सूजी को हमने मिक्सी के जार में डाल लिया है। इसमें दही डाल रही हूँ मैं, वन फोर्थ कप दही डाल रही हूँ। स्पून से देखें तो दो से तीन स्पून मैंने दही डाला है। उसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। एक कप मैंने पानी लिया है, इसमें से थोड़ा पानी डालकर इसे पीस लेते हैं। इसे पीस कर तैयार कर लिया है मैंने, देखिए इस तरीके से। अब इसे किसी बाउल में डाल लेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी को मेंटेन करेंगे। जो हमारा पेस्ट है इस तरीके से रेडी हो चुका है, इसे बाउल में डाल लेती हूँ मैं। तो कोई भी बाउल या बर्तन आप ले सकते हैं। तो इस तरीके से ये सारा ही मिक्सचर इसमें डाल लेते हैं और मिक्सी के जार में जो बाकी का पानी बचा था उसे डालकर इसे भी अच्छे से घोल कर इसमें डाल देंगे ताकि सारा मिक्सचर हमारा मिक्सी के जार से निकल जाए और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि इसकी कंसिस्टेंसी मेंटेन हो सके। तो देखिए इस तरीके का जो घोल है हमारा तैयार हुआ है। इसे रेस्ट करने के लिए रख देते हैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए ताकि जो सूजी है वो फूल जाए। इसमें और पानी की ज़रूरत होगी तो हम इसमें और पानी डालेंगे। तो यहाँ पर जो घोल है उसे मैंने बीस मिनट के बाद लिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं एक बार। थोड़ा सा पानी इसमें डाल लेते हैं, गाढ़ा लग रहा है घोल तो थोड़ा सा पानी इसमें डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने इसे घोलते हुए तैयार कर लिया है। तकरीबन सवा कप इसमें पानी लगा है टोटल। और इसमें नमक भी डाल लेते हैं। नमक के सिवाय इसमें कुछ भी नहीं डालना है। इसे अच्छे से घोल कर हमने तैयार कर लिया है और जो बैटर है हमारा रेडी हो चुका है। इसी तरीके का घोल हमें बनाकर तैयार करना है। आप देख सकते हैं इस तरीके से जो हमारा घोल है होना चाहिए। स्पून की बैक साइड में हम इस तरीके से चेक कर सकते हैं। ये आपस में लाइनें मिलनी नहीं चाहिए। अगर ज़्यादा पतला हो तो आप इसमें सूजी डालकर इसे थोड़ा सा गाढ़ा भी कर सकते हैं। अब तवा मैंने लिया है और नॉन स्टिक तवे का इस्तेमाल मैं कर रही हूँ। इसमें बैटर डालकर इस तरीके से फैला लिया है, जिस तरीके से हम डोसा फैलाते हैं। लेकिन इसको बहुत पतला फैलाना है, जितना पतला हो सकता है उतना पतला इसे फैलाकर सेक लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है, जैसे इसकी जो ऊपर की लेयर है हमें ड्राई लगेगी तब इसे हम निकाल लेंगे। इस तरीके से सभी शीट्स हम तैयार कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया नाश्ता बनकर तैयार होने वाला है। बाकी को भी हम इसी तरीके से तैयार कर लेते हैं और इस तरीके से मैंने सभी को बनाकर तैयार कर लिया है। तकरीबन दस से ग्यारह सीट्स हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब इसके लिए स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर दो चम्मच मैंने बारीक कटे हुए टमाटर डाल दिए हैं। दो चम्मच उबले हुए स्वीट कॉर्न डालेंगे। उसी के साथ में दो चम्मच यहाँ पर कद्दूकस की हुई गाजर डाल रही हूँ और शिमला मिर्च डालेंगे। यहाँ पर दो चम्मच मैंने शिमला मिर्च ली है बारीक कट करके। जो भी सब्जियाँ आपको पसंद हो वो ले सकते हैं। मैंने इसमें प्याज नहीं डाला है, आप चाहें तो प्याज भी ऐड कर सकते हैं। धनिया पत्ती डालेंगे और साथ ही में पचास ग्राम पनीर को कद्दूकस करके डाल दें, जिससे कि जो नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और बच्चों के लिए बना रहे हैं तो चीज़ डालेंगे तो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। मैंने यहाँ पर एक प्रोसेस चीज़ क्यूब को कद्दूकस करके डाल दिया है, साथ में लाल मिर्च डालेंगे, उसी के साथ में नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। आप चाहें तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, बच्चों के लिए नहीं बना रहे हैं तो इसमें हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं। और एक छोटा चम्मच इसमें मैंने विनेगर डाला है, वही विनेगर डाला है जो चाउमीन वगैरह में हम इस्तेमाल करते हैं, सिरका, सफ़ेद सिरका। इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आ जाता है हमारी स्टफिंग में। अब जो स्टफिंग है रेडी हो चुकी है और जो सीड्स हैं उन्हें इस तरीके से एक एक करके हम लेंगे और जहाँ से हमने सेका था उसे ऊपर रखेंगे और जो हमने ऊपर का हिस्सा था उसे नीचे किया है, उसमें स्टफिंग डाली है। एक से डेढ़ चम्मच आप डाल लीजिएगा या अपने अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। इस तरीके से इसे फोल्ड करेंगे। इसे चिपकाने के लिए कोई घोल बनाने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरीके से आराम से सेट हो जाता है। इसी तरीके से हम बाकियों को भी बनाकर तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसान है। इस तरीके से आप बच्चों को लंच बॉक्स में इस नाश्ते को तैयार करके दे सकते हैं या हल्की फुल्की भूख आपको हो तब भी आप इसे बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया नाश्ता हमारा बनकर तैयार होता है। इस तरीके से सभी को हम तैयार कर लेते हैं और उसके बाद चलते हैं गैस की तरफ। सभी को मैंने तैयार कर लिया है। तो गैस पर मैंने तवे को रख दिया है। नॉनस्टिक तवे का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। आप कोई भी तवा इस्तेमाल कर सकते हैं इसके लिए, या आपके पास ग्रिल पैन हो तो उसका इस्तेमाल करके भी आप इन्हें सेक सकते हैं। बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल मैंने डाला है और इन्हें रखेंगे इस तरीके से। जितने पीसेस आपके एक बार में आ जाएँ उतने अरेंज कर लीजिएगा और इन्हें उलट पलट करते हुए दोनों साइड से अच्छे से इसी तरीके से सेक लेंगे। इन्हें हमें फ्राई नहीं करना है। इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा ऑयल डालेंगे और इन्हें सेक लेंगे। आप चाहें तो एयर फ्रायर में भी ये काम कर सकते हैं। बिल्कुल एक से दो बूंद ऑयल में ये काम हो जाता है और बहुत ही बढ़िया जो नाश्ता है हमारा बनकर तैयार हो जाता है। आपने देखा कितना कम इसमें हमने ऑयल इस्तेमाल किया है और प्याज का इस्तेमाल या लहसुन का इस्तेमाल हमने नहीं किया है। अगर आप लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो ये recipe आपके लिए बेस्ट है। इस तरीके से बहुत ही बढ़िया नाश्ता आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये देखिए, ये हमारा जो नाश्ता है तैयार हो गया है। चार से पाँच मिनट में इस तरीके से तैयार हो जाता है। सभी को हमने बनाकर तैयार कर लिया और सर्व कर लेंगे। इस तरीके से आप भी बहुत ही बढ़िया बिल्कुल हल्का फुल्का नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं, बिल्कुल कम ऑयल में और बिना लहसुन प्याज के। आशा करती हूँ कि आज की recipe आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। recipe अगर आपको ज़रा भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपनी मनपसंद chatni या सॉस के साथ इसे आप सर्व कीजिएगा। चलिए मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए, खाते रहिए।